इस प्रॉलम को सॉल करते हैं क्वेशन क्या कहता है there are 50 student in a class their average weight is 45 when one student leave the class the average weight reduces by 100 gram what is the weight of that student who left the class क्या कहारा है क्वेशन में कि 50 student है जिनका average weight कितना है class का वो है 45 एक student क्या करता है class छोड़ देता है और उसकी वज़े से जो average weight है वो reduce कर जाता है 100 gram से ठीक है तो हमसे पूछ रहा है कि जो यह student में class छोड़ी है उसका weight कितना होगा यह बताना है ठीक है जिस student में class छोड़ी है वो उसका weight तो 45 average weight उसका भी रहा होगा 45 kg ठीक है लेकिन उसके class छोड़ने की विज़े से जो weight है average weight है वो भी decrease कर जा रहा है कितने से 100 gram से तो कितने बचे हुए बच्चों में यह 100 gram समय से कम हुआ होगा it means 49 student अब बचे है एक student चला गया total is 155 थे 49 student बचे है सबका average 100 100 gram से कम हो गया means अगर इसे हम 100 gram से multiplied कर दें तो value हमें आ जाएगी जितना total कम हुआ है और जो कम हुआ है वह यह student लेके गया है तो it means इसकी value कितने आ जाती है 4900 grams that is per to 4.9 kg ठीक है average weight तो उस student का 45 था लेकिन वो गया तो 100 gram कम हो गया it means वो यह 4.9 kg और ले गया इस 4.9 को इसमें add कर देंगे तो 49.9 kg निकल के आएगा जो उस student का weight है जिसने class छोड़ी है option 3 इस question का सही answer झाल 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 झाल